नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Garmar keri अचार की चटनी। अब आप सोच रहे होंगे कि अचार की चटनी कैसे बनाई जाती है, पर आज इस वीडियो में मैं आपको अचार बनाना भी सिखाऊंगी और इसी में से ही इसकी चटनी। ये चटनी का स्वाद इतना बढ़िया होता है, रोटी पराठे पकौड़ों के साथ आप, आप इसे आराम से ले सकते हैं। एकदम ये चटपटी चटनी होती है। तो सबसे पहले ना ये वाली चटनी बनाने के लिए आपको अचार बनाना पड़ेगा। तो देखिए Garmar कुछ इस प्रकार से होता है। अभी आपको मार्केट में सब्जी मंडी में काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। पहले इस तरह से इसे तोड़ना होता है, ऊपर का छिलका निकालना होता है और इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काटना होता है। इसी तरह से एक कच्ची कैरी लेनी है, मोटी बड़ी, अगर छोटी है तो आप दो लेना। इसका भी छिलका निकाल कर लंबे लंबे टुकड़ों में काटना होता है। Garmar मैंने 100 ग्राम जितना लिया है। इसके अंदर मैंने डाल दिया नमक और हल्दी पाउडर। अच्छे से इसे मिला लेना है। आधी चम्मच जितना हल्दी पाउडर डाला है और आधी चम्मच जितना नमक और एक कप जितना पानी डालकर अच्छे से मिला लिया है। अब एक कांच के बर्नी में ये सारा आपको डाल देना और साथ ही साथ ये हल्दी वाला पानी, और इसे 3 से 4 दिन तक ऐसे ही रख दे, धूप में मत रखना, बस ऐसे ही। और ये बनकर तैयार है आपका अचार। 3 से 4 दिन के बाद आप इसे ले सकते हैं, खा सकते हैं। ये पानी वाला अचार है। अब इसमें से ही चटनी बनानी है तो ओखली में डाल दीजिए 6 से 7 लहसुन की कलियां छील कर और ये Garmar और कच्ची कैरी। जब ये 3 से 4 दिन के बाद पक जाए ना, उसके बाद डालना थोड़े से धनिया के पत्ते और इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से कूटना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं इसे कूटती जा रही हूँ, अच्छे से कूटना। अब ये देखो ओखली में करोगे ना तो काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा। आप चाहे तो मिक्सर में भी कर सकते हैं, अगर ओखली नहीं है तो उसमें दरदरा पीस लेना। यहाँ पर मैंने देखिए इसे कूट लिया। अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे हम फिर से थोड़ा सा कूट लेंगे। देखिए नमक हमने अचार में तो डाला था, पर ये चटनी बना रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा और फिर से डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर भी हमने थोड़ा सा ही डाला है। अच्छे से इसे मिला लिया है और कूट लिया है। तो बनकर तैयार है ये Garmar keri के अचार वाली चटनी। सच्ची में ये अचार भी ऐसे भी खाने में बढ़िया लगता है और ये चटनी भी, तो दोनों आप इसे ज़रूर ट्राई करना। अगर आप अचार बना रहे तो चटनी बना ही लेना। और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.